नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और श्री कृष्ण जन्माष्टमी के इस विशेष एपिसोड में। कृष्ण का स्वरूप आज से 5000 वर्ष पहले जितना सार्थक था, आज भी उतना ही सार्थक है और आगे भी रहेगा। उनके स्वरूप की व्याख्या, गुणों की व्याख्या या उनकी क्रियाएं कुछ पंक्तियों में समेटी नहीं जा सकती। श्री कृष्ण का चरित्र ऐसा नहीं था कि हर व्यक्ति उन्हें अपने से अलग समझ करके एक आदर्श मान करके देखे, बल्कि श्री कृष्ण का चरित्र जीवन में बालपन से लगा करके निर्वाण तक हर कदम रस से, योग से, माया से, जीवन से ओतप्रोत था। श्री कृष्ण की भक्ति के संबंध में, जीवन चरित्र के संबंध में, उनकी लीलाओं के संबंध में जितने ग्रंथ और रचनाएं लिखी गई उतने किसी अन्य के संबंध में नहीं है। जिसने अपने जीवन में श्री कृष्ण को समझ लिया, गीता का ज्ञान अपने जीवन में उतार लिया, तो समझ लीजिए वह योगी बन गया। श्रीमद् भगवत गीता में श्री कृष्ण स्वयं कहते हैं, यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्री विजयोर भूति ध्रुवा नीतिर मतिर मम। तात्पर्य यह है कि जहां अर्जुन है वहां कृष्ण है, जहां कर्म स्वरूप अर्जुन है वहीं योगी स्वरूप कृष्ण है, वहीं विजय, श्रेष्ठता, श्री और नीति है। कृष्ण केवल भक्ति स्वरूप ही नहीं है, उनके तो जीवन में कर्म, उनके उपदेश जो गीता में समाहित है, उनके साथ साथ नीति, अनीति, आशा, आकांक्षा, मर्यादा, आचरण, प्रत्येक पक्ष को पूर्ण रूप से समझकर अपने भीतर उतारने का साधन है। श्री कृष्ण की नीति आदर्श एवं मर्यादा का चरम रूप न होकर के व्यवहारिकता से परिपूर्ण होकर ही दुष्टों के साथ में दुष्टता का व्यवहार तथा सज्जनों के साथ श्रेष्ठता का व्यवहार, मित्र और शत्रु की पहचान किस नीति से किस प्रकार निकाली जाए, यह सब आज भी व्यवहारिक रूप से खरे उतरते हैं। चूंकि भगवान स्वयं इस दिन पृथ्वी पर अवतरित हुए थे, अतः इस दिन को कृष्ण जन्माष्टमी अथवा जन्माष्टमी के रूप में मनाते हैं। इस दिन स्त्री, पुरुष, वृद्ध, बालक सभी रात्रि 12 बजे तक व्रत रखते हैं और इस दिन मंदिरों में विशेष झांकियां सजाई जाती है और भगवान श्री कृष्ण को झूला झुलाया जाता है। अब जो आप जन्माष्टमी मनाने वाले हैं उसका मुहूर्त क्या है, पहले मुहूर्त समझ लीजिए, मुहूर्त जान लीजिए। जन्माष्टमी तिथि 11 अगस्त 2020 को कृतिका नक्षत्र के साथ में रहेगी। अष्टमी तिथि का आरंभ ही 11 अगस्त की सुबह नौ बजकर के छह मिनट से होगा। अष्टमी तिथि की समाप्ति अगले दिन सुबह 12 अगस्त को ग्यारह बजकर के सोलह मिनट पर हो जाएगी। janmashtami 2020 अर्थात इस वर्ष की जन्माष्टमी का शुभ मुहूर्त अर्थात निशिता पूजा का समय 11 अगस्त की रात को बारह बजकर के चार मिनट से आरंभ हो जाएगा और रात को बारह बजकर के अड़तालीस मिनट तक रहेगा, अर्थात 44 मिनट आपको मिलेंगे पूजा के लिए। अब बात करते हैं जन्माष्टमी का व्रत पारण करने का या व्रत खोलने का समय वापस। तो जन्माष्टमी का व्रत आप 12 अगस्त की 2020 को प्रातः ग्यारह बजकर के सोलह मिनट के बाद में खोल पाएंगे या खोलना चाहिए।
कुछ लोग 12 अगस्त को जन्माष्टमी मनाने की बात भी कह रहे हैं, लेकिन 12 अगस्त को सूर्योदय कालीन तिथि तो अष्टमी होगी, लेकिन रात्रि में जब श्री कृष्ण का जन्मोत्सव होगा उस समय अष्टमी नहीं होगी। अब हमेशा आपने पंचांग में देखा होगा कि कोई भी व्रत दो बार लिखा जाता है, ठीक, एकादशी व्रत स्मार्त और एकादशी व्रत वैष्णव। तो ठीक उसी ढंग से जन्माष्टमी भी स्मार्त और वैष्णव लोग अलग अलग दिन मनाएंगे। जन्माष्टमी को स्मार्त और वैष्णव संप्रदाय के लोग अपने अपने अनुसार अलग अलग ढंग से मनाते हैं। श्रीमद् भागवत को प्रमाण मान करके स्मार्त संप्रदाय के मानने वाले चंद्रोदय व्यापिनी अष्टमी अर्थात रोहिणी नक्षत्र में जन्माष्टमी मनाते हैं, या जिस रात्रि को अष्टमी हो उस दिन जन्माष्टमी मनाते हैं। वहीं वैष्णव संप्रदाय मानने वाले, वैष्णव धर्म मानने वाले सूर्य उदय काल व्यापनी अष्टमी अर्थात जिस सूर्योदय में अष्टमी हो उसको, या ये बोल सकते हैं सूर्य उदय काल रोहिणी नक्षत्र को जन्माष्टमी का त्योहार मानते हैं। ये फर्क है स्मार्त में और वैष्णव धर्म में। अब बात करते हैं कि जन्माष्टमी का व्रत किस प्रकार से मनाना है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन व्रत का पालन करने से भक्त को मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह व्रत कामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है। श्री कृष्ण की पूजा आराधना का यह पावन पर्व सभी को कृष्ण भक्ति से परिपूर्ण कर देता है, ओतप्रोत कर देता है। यह व्रत सनातन धर्मावलंबियों के लिए, सनातन धर्म को मानने वाले लोगों के लिए अनिवार्य माना गया है। इस दिन उपवास रखे जाते हैं तथा श्री कृष्ण की भक्ति के गीतों का गान किया जाता है, सुना जाता है। घर के पूजा घर में या जो भी स्थान आपके घर में पूजा पाठ के लिए है, जो भी आपने एक अलमारी की तरह बनाया हुआ है, छोटा सा स्थान भी है, उसमें कोई चिंता करने की बात नहीं है। श्री कृष्ण लीला की झांकियां मंदिरों में और या फिर घर के पूजा घर में सजाई जाती है। जन्माष्टमी पर्व के दिन प्रातःकाल उठ करके नित्य कर्मों से निवृत्त होकर के पवित्र नदियों में, यदि आसपास कोई है, नदी या सरोवर है, या पोखर में, तालाब में, या घर पर ही स्नान करके जन्माष्टमी व्रत का संकल्प लिया जाता है। फिर पंचामृत और गंगा जल से माता देवकी और भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति या फोटो फ्रेम पालने में स्थापित करते हैं तथा भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति को स्नान करवा करके, अभिषेक करवा करके नए वस्त्र धारण करवाए जाते हैं। बाल गोपाल की प्रतिमा को पालने में बिठाते हैं तथा 16 उपचारों से 16 प्रकार से भगवान श्री कृष्ण का पूजन करते हैं। पूजन में देवकी, वासुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा और लक्ष्मी आदि के नामों का उच्चारण करते हैं तथा उनकी मूर्तियां भी यदि आपके पास में हो तो स्थापित करके पूजन करना चाहिए।
श्री कृष्ण भगवान को भोग स्वरूप माखन और मिश्री का, खीरा और ककड़ी का, पंचामृत और धनिया की पंजरी का भोग लगाया जाता है। ध्यान रखिए, श्री कृष्ण को लगाया हुआ भोग बिना तुलसी पत्र के स्वीकार नहीं होता है, इसलिए जब भी आप श्री कृष्ण भगवान को भोग लगाएं उसमें तुलसी पत्र डालना ना भूलें। श्री कृष्ण जी के भोग में बने पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद और शक्कर मिला रहता है तथा तो भोग लगाते समय उसमें तुलसी पत्र मिलाया जाता है। श्री कृष्ण भगवान जी को जो पंजरी भोग में लगाई जाती है वह भी साधारण पंजरी से अलग होती है। वैसे तो पंजरी आटे की बनती है, परंतु जो पंजरी श्री कृष्ण जी को अर्पित करते हैं उसे धनिये से बनाया जाता है। पंजरी बनाने के लिए पिसे हुए धनिये को थोड़ा सा घी डाल करके सेका जाता है, भुना जाता है और उसमें पिसी शक्कर मिलाई जाती है। लोग उसमें अपनी इच्छा अनुसार सूखे मेवे मिलाते हैं, कुछ लोग उसमें सौंठ भी डालते हैं और फिर श्री कृष्ण भगवान को भोग लगाते हैं। यह त्यौहार विभिन्न रूपों में मनाया जाता है। कहीं रंगों की होली होती है तो कहीं फूलों और इत्र की सुगंध का उत्सव होता है, तो कहीं दही हांडी फोड़ने का जोश और कहीं इस मौके पर भगवान कृष्ण के जीवन की मोहक छवियां देखने को मिलती है। मंदिरों को विशेष रूप से सजाया जाता है। भक्त इस अवसर पर व्रत और उपवास का पालन करते हैं। मथुरा में जन्माष्टमी पर आयोजित होने वाले श्री कृष्ण जन्मोत्सव को देखने के लिए देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से लाखों की संख्या में कृष्ण भक्त पहुंचते हैं। भगवान के विग्रह पर हल्दी, दही, घी, तेल, गुलाब जल, मक्खन, केसर, कपूर आदि सब चढ़ा करके उनका एक दूसरे पर छिड़काव करते हैं। कृष्ण जन्माष्टमी की रात्रि को जब श्री कृष्ण का जन्म होता है, जन्म उत्सव मनाया जाता है, उस समय हर और एक ही बात सुनाई देती है, हाथी घोड़ा पाल की jai kanhaiya lal ki, नंद के आनंद भयो जय हो कन्हैया लाल की, जय हो नंद लाल की। मैं जब छोटा बच्चा था, माँ के हाथ पकड़ करके जब कृष्ण मंदिर जाते थे तब ज़्यादातर यही सब सुनता था और यही हम सब भी बोलते थे। और आप भी उल्लास के साथ में, मन में उमंग के साथ में ये सब बोल करके देखिए, आपको भी बचपन की याद आ जाएगी। आज बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल करें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री कृष्ण आपकी कामना पूरी करे, आपकी सारी समस्याओं को दूर करे। अंत में धन्यवाद के साथ मैं यही कहना चाहता हूं, श्री कृष्णम शरणम मम।